हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। देखिए, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है डेज हमारे पास ऑलमोस्ट बचे हैं 50, और 50 डेज में हो सकता है आप में से कुछ बच्चों का सिंगल ग्रुप है, हो सकता है बोथ ग्रुप्स हैं। तो 50 डेज में अब जो सिलेबस हमने कंप्लीट करना है, अपनी रिवीजन को कंप्लीट करना है, या कुछ एरियाज पेंडिंग छोड़े हैं उनको भी साथ में कवर करना है। तो 50 डेज में मुझे पता है कि हम बहुत कुछ ट्राई मारते हैं, बहुत सारी वीडियोस देखते हैं कि कुछ आइडिया लग जाए कि किधर से कौन से सब्जेक्ट को पकड़ें, कैसे करें। दो तीन दिन हमारे माइंड को एक आइडिया अच्छा लगता है, उसके बाद मुझे पता है फिर से जीरो से स्टार्ट करने की नौबत आई होती है कि कुछ नहीं बना। अब लेकिन आज मैं आपको 50 डेज में आपके माइंड को सेट करूंगा कि 50 डेज में आप अपनी चीजों को कैसे मैनेज करो। बाकी कल मैंने जो वीडियो डाली थी कि आप जो बैलेंस बचा हुआ टाइम डे वाइज देखने की बजाय अगर ब्लॉक वाइज देखो, आपको याद होगा जिन बच्चों ने कल वाली वीडियो देखी थी, मैंने आपको ये ब्लॉक वाइज सारा सिस्टम समझाया था, तो वो वीडियो मैंने कल डाली थी, अगर आपने नहीं देखी है तो याद से जाके देख लेना। अगर आप 51 डेज में ब्लॉक वाइज कैसे पढ़ना है ताकि डेज का प्रेशर खत्म हो जाए। आज वाली वीडियो का मकसद है कि 50 डेज में सिलेबस को कैसे कवर करें ताकि प्रेशर ना बने। अब सबसे पहले तो मेरी एक बात को, मैंने जो ये जो सारा नीचे डिटेल बनाई हुई है ये जरा आप अभी आपको बताता हूं। सबसे पहले तो आप मेरे को अपने माइंड में सोच के अपने माइंड में आंसर करना कि देखो, जब आपके पास एग्जाम स्टार्ट हो जाते हैं और एग्जाम स्टार्ट जो जब तो फर्स्ट पेपर होता है तो फर्स्ट पेपर में हर बच्चा अपने अकॉर्डिंगली डेज सेट कर लेता है कि मैंने फर्स्ट पेपर के लिए पेपर से पहले ही तीन दिन या चार दिन रखने हैं। कुछ बच्चे तो पांच पांच छह छह दिन भी रखते हैं, मुझे पता है, ठीक है। हर बच्चे का अपना सिस्टम होता है कि मेरा फर्स्ट पेपर अच्छा गया तो बाद वाले पेपर्स के लिए भी मेरे अंदर मोटिवेशन बनी रहेगी, अगर पहले ही खराब हो गया तो मुझे पता है मेरा सारा काम खराब हो जाएगा। लेकिन अगर मैं आपको एक बात बोलूं कि जो बाकी के पेपर हैं आपके आफ्टर फर्स्ट पेपर जितने भी बाकी पेपर आते हैं उनका क्या कसूर है, उनको एक एक दिन मिल रहा है, है ना, उनको तो एक एक दिन ही मिल रहा है। तो फिर हमारी कोशिश होती है कि उनके लिए पहले रेडी करके रखें। तो अगर फर्स्ट पेपर है उसका कुछ काम पेंडिंग है तो कोई बात नहीं, वो स्टार्टिंग में अपनी मर्जी से डेज रख लेंगे, ऐसे ही सोचते हो ना सारे। अब बात सारी नोटिस करते जाओ, जिस पेपर में एक एक छुट्टी आती है, हर पेपर में मोस्टली वैसे एक एक छुट्टी होती है, एक्सेप्शनल केस है कई बार दो छुट्टियां आ जाएं, तो वो एक छुट्टी में मुझे आप अपने माइंड में सोचो कैसे रिवाइज करते हो अपने उस सब्जेक्ट को। ध्यान से सोचो जरा, शाम के टाइम से लेके जब आप अपना फर्स्ट पेपर दे के आते हो, उसके बाद अगले छुट्टी में और फिर आपने आफ्टरनून फिर से पेपर देने जा, जाना होता है। तो ये जो टाइम पीरियड है उसके लिए बहुत सारी वीडियोस यूट्यूब पे आती हैं, ऐसे करो वैसे करो, लेकिन प्रैक्टिकली उस टाइम में बहुत कम बच्चा है जिसको पता होता है कि मैंने कौन सी चीजें देखनी है कौन सी छोड़नी है। बाकी तो जस्ट आइडिया से कुछ देख लिया कुछ छोड़ लिया, बस ये होता है कि एग्जाम हो जाए, ऐसा ही होता है ना।
और जो भी है कई चीजें आंखों के सामने से निकालते हैं, कई छोड़ देते हैं। अब वहां पे भी हम कुछ ना कुछ तो देख के जाते हैं ना, एक छुट्टी में भी तो कुछ ना कुछ देख के जाते हैं ना। अब उस एक छुट्टी को कंपेयर करो, अब जो हमारे पास टाइम अवेलेबल है वो हमारे पास टाइम अवेलेबल है 50 डेज का टाइम। अब अगर मैं 50 डेज के टाइम के हिसाब से चलूं, हमने सिलेबस कंप्लीट करना है तो कैसे किया जाए, क्योंकि हम सारा हौच पौच मचानी स्टार्ट कर चुके हैं। तो देखो, अगर मैं आपको ये बोलूं 50 डेज में सबसे पहले तो आप 10 डेज छोड़ दो अपनी फाइनल फर्दर रिवीजन के लिए, तो हमारे पास बैलेंस 40 डेज बचते हैं, जिसमें हमने अपने जो भी पेंडिंग काम है, सिलेबस रिवीजन कुछ अधूरा छोड़ा हुआ है वो पूरा करना है। 40 डेज है। तो अगर तो मैं बात करूं जिस बच्चे का सिंगल ग्रुप है, मींस 4 सब्जेक्ट्स हैं, तो पर सब्जेक्ट आपके पास 10 डेज आ रहे हैं। अगर मैं बात करूं 8 सब्जेक्ट्स हैं, मींस बोथ ग्रुप्स वाले स्टूडेंट हैं, तो उस हिसाब से आपके पास 5 दिन पर सब्जेक्ट आ रहे हैं। अब आपके माइंड में मैसेज आएगा कि मैं अगर एक एक सब्जेक्ट करके उठाऊं तो 10-10 दिन है, बोथ ग्रुप वाला बच्चा एक एक सब्जेक्ट करके उठाऊं तो 5 दिन है। तो पहले आप अपने माइंड में जरा मैसेज दो, क्या मैं एक सब्जेक्ट को 10 दिन में या 5 दिन में कवर कर सकता हूं? तो अगर आप इस चीज के ऊपर जरा फोकस करोगे, फॉर एग्जाम्पल आपका, अगर अब मुझे पता नहीं इंटर वाले बच्चे भी देख रहे होंगे, मोस्टली फाइनल वाले बच्चे भी देख रहे होंगे, एक कॉमन सब्जेक्ट की बात कर लेते हैं जो दोनों बच्चों को पता होता है, हमारा टैक्सेशन का, जीएसटी का, है ना, ऐसे सब्जेक्ट की बात कर सकते हैं, कॉमन डिसीजन हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल एक बच्चे को बोलो दिन रात लग जाओ अपना टैक्स कंप्लीट कर लो, उसको लगेगा चलो 5 दिन पूरे मिल गए हैं या 10 दिन पूरे मिल गए हैं, मैं पूरा टैक्स रिवाइज कर लूंगा। लेकिन अगर मैं उसको ये बोलूं कि चैप्टर वाइज मुझे अभी जरा कैलकुलेट करके दिखाओ कितना टाइम लगाओगे पर चैप्टर, तो कुछ बच्चे तो सिर्फ हमारे बिजनेस प्रोफेशन और कैपिटल गेन हेड के ही 2 या 3 दिन लगा देंगे, डिडक्शंस वाले चैप्टर को वो पूरा दिन लगा देंगे, टीडीएस टीसीएस एडवांस टैक्स को वो पूरा दिन लगा देंगे। तो ऐसे टोटल इनकम कैसे कैलकुलेट करनी है, असेसमेंट, वो पूरा एक दिन रख देंगे उसके लिए। तो जब ऐसे देखेंगे तो पता चलेगा कि दिन तो बन रहे हैं 15। ये प्रॉब्लम आती है जब हम ओवरऑल सुनते हैं किसी वीडियो में कि आप 5 दिन में ये खत्म कर दो, 10 दिन में ये खत्म कर दो, फिर लगता है हाँ कर देंगे, लेकिन जब चैप्टर वाइज चलते हैं ना, वहां पे जाके प्रॉब्लम आपको पता चलती है कि ऐसे चीजें नहीं खत्म होती, हमें कुछ ना कुछ वहां पे प्रैक्टिकली माइंड के साथ कोई टेक्निक लगानी पड़ेगी कैसे ये चीज खत्म हो। यही आज का मुद्दा मेन है जो मैं आपके साथ आगे डिस्कस करने वाला हूं। देखो ये आइडिया लग गया, 10 दिन पर सब्जेक्ट या 5 दिन आपके पास पर सब्जेक्ट रहने वाले हैं अगर आप सिंगल ग्रुप या बोथ ग्रुप वाले स्टूडेंट हो। अब यहां पे आप थोड़ा सा कॉम्बिनेशन ले सकते हो कि अगर एक सिंगल ग्रुप वाला बच्चा दो दो सब्जेक्ट्स उठाकर अपनी रिवीजन करनी स्टार्ट करे तो उसके माइंड में मैसेज आ जाएगा कि मेरे पास 20 दिन है, मैंने 20 दिन में अपने 2 सब्जेक्ट्स कंप्लीट करने हैं। अगर कोई बच्चा बोथ ग्रुप्स वाला है तो वो दो दो उठाने की बजाय अपना 4 सब्जेक्ट्स को माइंड में लेके चले और 20 दिन का टाइम माइंड में लेके चले। पहले तो आपको ये बात क्लियर होनी चाहिए।
कि अगर मेरा सिंगल ग्रुप है तो मैं दो दो का कॉम्बिनेशन बना लेता हूं, अगर मेरे बहुत ग्रुप्स हैं तो मैं चार का कॉम्बिनेशन बनाता हूं। ठीक है, अब मैंने दो या चार को कैसे लेके चलना है, सबसे पहली बात तो आप एक रफ एस्टीमेट लगाओ। रफ एस्टीमेट इस हिसाब से लगाओ कि आपके पास जो नेक्स्ट कमिंग 20 दिन है, अगर आपने इनको ब्लॉक वाइज जैसे मैंने बताया था वैसे चलना है, तो आप उसमें जरा फिट करो आइडिया के हिसाब से। अगर मैं बोलूं जैसे आपके पास जो भी सब्जेक्ट्स हैं, जो भी चैप्टर्स हैं, उनको जरा चैप्टर वाइज सेट करो कि अगर मैं 20 दिन में मेरे जितने भी दो सब्जेक्ट्स के चैप्टर हैं या चार सब्जेक्ट्स के चैप्टर हैं, अगर मैं 20 दिन में इनको सेट करना शुरू करूं आइदर डे वाइज या ब्लॉक वाइज, तो कौन से दिन में या कौन से ब्लॉक में मेरे कौन से चैप्टर आने चाहिए, जहां पे मेरे कौन से आने चाहिए, पहले तो आपको ये सेट करना है। और जब उस पर्टिकुलर डे में वो वो चैप्टर्स आपके आते जा रहे हैं, अब आपके ऊपर ये होगा कि इनको वाइंड अप करने के लिए मेरे पास वो टाइम जो है वो सफिशिएंट नहीं है, मैं कैसे कंप्लीट करूं। तो वहां पे फिर आपको ये डिसीजन लेना पड़ेगा उस ब्लॉक के अंदर या उस पर्टिकुलर डे के अंदर कि ये जो चैप्टर मैं कर रहा हूं इसके अंदर ये पर्टिकुलर टॉपिक जो है वो मुझे छोड़ना पड़ रहा है, अब मेरे पास सफिशिएंट टाइम नहीं है, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, मैं इसको पूरा कंप्लीट कर लेता हूं। ऐसा नहीं है कि टाइम कम है, समझ कुछ नहीं आ रही है, डे वेस्ट कर दो। मींस आपको डिसीजन लेना है, डिसीजन लेके आगे बढ़ो। अगर कुछ छोड़ना पड़ रहा है तो उसका डिसीजन लो, स्ट्रांग बनो वहां पे कि नहीं टाइम है, अब क्या करें, जिस चीज के लिए जितना टाइम अवेलेबल है उसको मैं सफिशिएंटली सिर्फ इसी टॉपिक्स पर यूज कर सकता हूं, तो मैं उस टॉपिक पे ऊपर पूरा कंसंट्रेशन के साथ पढ़ता हूं। अच्छा, जो टॉपिक आपको छोड़ना पड़ रहा है, अगर आपका मन नहीं मान रहा है अंदर से, फॉर एग्जांपल जैसे अगर मैं बात करूं कोई सीए फाइनल का स्टूडेंट है, एक सब्जेक्ट की एग्जांपल लेता हूं, जैसे आपका डीटी है, तो अगर आपको लग रहा है कोई पेनल्टीज वाला टॉपिक है, आपका कोई प्रोसिक्यूशन का टॉपिक है, कोई ऐसे टॉपिक है, तो ऐसे टॉपिक्स में आप क्या कर सकते हो कि अगर आप कंसेप्ट वाइज इतनी लंबी चौड़ी रिवीजन नहीं कर सकते, पूरा इतना डिटेल में जाओ, तो आप एक काम कर सकते हो। देखो हर सब्जेक्ट में ये पॉसिबिलिटी नहीं होती, लेकिन कुछ सब्जेक्ट्स में कुछ चीजों में ये पॉसिबिलिटी होती है जो मैं आपको बताने लगा हूं कि आप इतनी कोशिश कर सकते हो कि अगर पॉसिबल है उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में तो आप जो स्टडी मटेरियल की इलस्ट्रेशन या बैक क्वेश्चन है एटलीस्ट वो देख जाओ कि अगर आपको लगता है कि एक घंटा लगा के वहां एग्जाम्पल्स में जो बात हो रही है मैं सिर्फ उनको पढ़ के देख जाता हूं, अगर मेरे को पॉसिबिलिटी लग रही है। कुछ केसेस में तो हो सकता है कि आपको कंसेप्ट नहीं आता, ये पॉसिबिलिटी ना हो, लेकिन 50-50 चांस है, हो भी सकती है। अगर आपको लग रहा है कि पॉसिबल है तो एक बार आप जो भी चैप्टर छोड़ने लगे हो उसकी एटलीस्ट मॉड्यूल के हमारे इलस्ट्रेशंस को और बैक क्वेश्चंस को कभी भी ना छोड़ो, क्योंकि कई चैप्टर्स ऐसे होते हैं जहां से आपको पेपर में सीधा सीधा इलस्ट्रेशन या बैक क्वेश्चन में से उठा के कई बार तो डाटा सिर्फ डबल किया हाफ किया ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। तो इसलिए वो तो फिर आपकी लॉटरी लग जाएगी वहां पे कि मैंने चलो टाइम नहीं था कंसेप्ट छोड़ दिए, लेकिन मेरा पेपर में वो क्वेश्चन सॉल्व हो गया, या चलो पूरा ठीक नहीं किया मैंने एटलीस्ट 5 में से 2 या 3 नंबर का ठीक कर लिया।
क्योंकि पेपर में एक एक नंबर की इंपॉर्टेंस है। सबसे बड़ी बात क्या है, आपको सबसे पहले यहां पर टाइम के हिसाब से अपने चैप्टर्स को थोड़ा सा सॉर्ट करके रखना है, इंपॉर्टेंस वाइज सॉर्ट करके चलना है, और जिस जिस चैप्टर में जिस जिस टॉपिक को जिस भी ब्लॉक में या डे में आप कवर करने वाले हो वो कवर करते करते आपको डिसीजन लेना है। अगर मेरे पास 50 क्वेश्चंस है, आप 50 नहीं कर पा रहे तो प्रेशर में ना आ जाओ कि मेरे से 50 नहीं हो पा रहे, मेरे से सिलेबस ही नहीं हो पा रहा। तो डिसीजन लो, कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लग रहा है उसको पहले कर लो। अगर आपको लग रहा है इंपॉर्टेंट भी है, टाइम नहीं है, अब अगला चैप्टर भी देखना है और वो भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, तो छोड़ दो उस क्वेश्चन को। अब क्या कह सकते हैं, देखी जाएगी। ये थोड़ी है कि उस वजह से अब हम सारा डे ही खराब कर दें और दूसरे दिन का भी प्रेशर लेने कि हमारा काम ही नहीं कंप्लीट हो रहा। तो यही एक रास्ता होता है जब हम कहते हैं कि टाइम शॉर्ट है, इस शॉर्ट टाइम में हम क्या कर सकते हैं। देखो अगर मैं आपको सच सच बोलूं, बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं जो जो शायद अपने एक सब्जेक्ट को उठाते जाके एग्जाम के पास हैं दो दिन पहले कि चलो एक दो दिन में पढ़ जाते हैं, कोई मैराथन ही लगा लेते हैं, कुछ तो पेपर में रिकॉल होगा, वो भी तो पेपर देने जाते हैं ना, और कई बार पास भी हो जाते हैं। मैं आपको फैक्ट बताऊं, कई बच्चे तो मैं आपको साफ साफ बता सकता हूं कि ऐसे भी होते हैं कि एक सब्जेक्ट को इतना लापरवाही की, इतना लापरवाही की, सिर्फ थोड़ा सा सीरियस हुए जाके पेपर वाले दिन में एक छुट्टी में इतना सीरियसली ले लिया, इतना सीरियसली ले लिया, इतना चीजों को पढ़ लिया और पेपर में जाके अच्छा अटेम्प्ट कर लिया और पूरा टू द पॉइंट पास भी हो गए उन चीजों में। तो इसलिए प्रेशर ना लो किसी चीज का भी, 50 डेज में अपना थोड़ा सा राइट प्लान करो और जब जहां डिसीजन लग, लगता है आपको ठीक कि ये कर लेता हूं आज, इतना इसको रहने देता हूं, जो बाद में 10 दिन रिवीजन वाले हैं उसमें देख लूं, अगर कुछ टाइम लगा तो इसको भी देख लूंगा जो मैंने पेंडिंग की है। या अगर मन नहीं मान रहा छोड़ने का तो सिलेक्टेड चीजें देख जाओ, अपने सिलेबस के ऊपर माइंड के ऊपर ये प्रेशर ना आने दो कि हाय ये भी नहीं हो रहा, ये भी नहीं हो रहा, कुछ भी नहीं हो रहा। तो 2-3 दिन के बाद अपनी स्ट्रेटजीज को चेंज ना करो, फिक्स रहो, पता होना चाहिए। देखो जो ऐसा नहीं होना चाहिए टाइम नहीं था इसलिए छोड़ दिया। आपने जो भी छोड़ना है वो आपकी प्लानिंग का पार्ट होना चाहिए कि मेरी प्लानिंग है मैं ये छोड़ के जा रहा हूं, मेरे को पता है मैं ये छोड़ के जा रहा हूं। अगर मैंने छोड़ा है उसको ऐसे बेकार वे से देखने के बजाय जो मैंने आधा घंटा या एक घंटा बचाया है वो मैंने जो किया फिर वो अच्छे से किया। तो ये स्ट्रेटजी आप थोड़ी सी अडॉप्ट करो। मुझे पता है कि आप इस चीज के साथ माइंड में भी थोड़ा रिलैक्स फील करोगे, आपको आपकी आउटपुट भी नजर आएगी और आपका काम भी आगे बढ़ेगा। बाकी आप मेरे साथ कम्युनिकेशन में रहा करो, कोई कमेंट वगैरह में अपना जब भी कुछ पूछते हो तो साथ में मुझे ये जरूर बता दिया करो कि आप CA फाइनल का ग्रुप 1 के बारे में बात कर रहे हो या 2 के बारे में बात कर रहे हो, आप अपना नाम जरूर लिखा करो। कई बार मुझे आपकी आईडी से नाम नहीं पता चलता तो 2 4 5 बार जब आपका सेम नाम से कमेंट आएगा तो मैं कमेंट देखता रहता हूं, मुझे पता चल जाएगा कि हाँ ये बच्चा रेगुलरली पूछ रहा है, तो फिर मैं वो कमेंट्स पहले उठा लेता हूं, उस हिसाब से मैं वीडियोस को पहले अपना जो है वो प्रिपेयर कर लेता हूं कि हाँ ये बच्चे बार बार पूछ रहे हैं तो इनके लिए जरूर वीडियो बनाई जाए। ठीक है जी, चलो आज इतना ही रखते हैं। मेरे ख्याल से आज वाली वीडियो से आपको काफी कुछ माइंड में क्लियर आइडिया हो गया होगा। जो भी डाउट्स है मोस्ट वेलकम, मैं इसीलिए बैठा हूं आपके लिए, रोज आपके साथ अवेलेबल रहूंगा एग्जाम के साथ, क्योंकि हमने जो टारगेट रखा होता है हर बार एग्जाम पास करके छोड़ने तो पास करके छोड़ने, बिल्कुल भी डीमोटिवेट नहीं होना किसी बच्चे ने। ठीक है, चलो ऑल द बेस्ट सभी बच्चों को जो न्यू है याद से अगर अगर कंटेंट ठीक लगे, आपको लगे कि मेरी वीडियोस आपके काम आ रही हैं, तो आप मेरे को चैनल पे साथ मेरे ज्वाइन कर सकते हो ताकि आपको सारा इंफॉर्मेशन वगैरह मिलती रहे। अगर आपको लगे कि हाँ ठीक है मेरे को ये चीजें पता है, तो वो आपकी चॉइस होगी यहाँ पे, ठीक है जी। बाकी इतना जरूर बोलूंगा, आपके लाइक और कमेंट करने से सिर्फ ये होता है कि वीडियो की जो रीच है वो यूट्यूब का जो सिस्टम है वो थोड़ी बढ़ती है, ज्यादा बच्चों को रेफर की जाती है। अगर आप देख के छोड़ दोगे तो फिर वो वहीं पे वीडियो जो है उसकी जो ग्रोथ है वो रुक जाती है, सिर्फ इतना होता है। इसलिए सभी बोल देते हैं कि ज्यादा से ज्यादा लाइक करो या कमेंट करो, सिर्फ इतना होता है। आप कमेंट में कुछ भी लिख दो ना, नंबर ऑफ कमेंट्स बढ़ने शुरू हो जाएंगे, वो वीडियो आगे रेफर होनी शुरू हो जाती है ऑटोमेटिकली यूट्यूब के सिस्टम के अकॉर्डिंगली, ठीक है जी। चलो दोबारा कल मिलता हूं, आपके कमेंट्स की वेट करूंगा कि आपके क्या विचार हैं, कहां पर आप उलझे हो, तो उसके ऊपर फिर दोबारा नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you so much.